नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षा विभाग का शिक्षकों के लिए नया फरमान, Bihar के पांच जिलों के DM राष्ट्रपति से हुए सम्मानित। Bihar में एनआईए एटीएस की कार्रवाई, पीएफआई का ट्रेनर गिरफ्तार। राजधानी पटना के बैंक मैनेजर को ईडी ने किया गिरफ्तार। आर अश्विन ने जीता अनिल कुंबले का दिल, पूर्व भारतीय दिग्गज ने की तारीफ। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षा विभाग का शिक्षकों के लिए नया फरमान। जब से के के पाठक के जिम्मे शिक्षा विभाग आया है तब से लगातार इस विभाग को सुधारने के लिए कवायद जारी है। इसी कड़ी में अब विभाग की तरफ से एक नया आदेश जारी किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि अब सरकारी स्कूलों में क्लासरूम में टीचर को कोई कुर्सी नहीं मिलेगी और इसके साथ ही अब कोई भी शिक्षक कार्यविधि में मोबाइल फोन का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। मालूम हो कि यह आदेश इसलिए दिया गया है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से सभी सरकारी स्कूलों में किए गए निरीक्षण के दौरान यह पाया गया कि ड्यूटी के दौरान कई टीचर स्कूल में मोबाइल चलाते हैं और कई टीचर कुर्सी पर बैठकर आराम फरमाते हैं, जिसके बाद विभाग की ओर से यह आदेश जारी किया गया। ऐसे में अगर इस आदेश का पालन करते हुए विद्यालय के प्रधानाध्यापक नहीं पाए जाते हैं तो उनके ऊपर कार्यवाही की जाएगी। आदेश में कहा गया है कि सभी शिक्षक काम के दौरान अपने मोबाइल फोन बंद कर दे और उन्हें अपने संबंधित प्रधानाध्यापकों के पास जमा कर दे। आदेश का पालन नहीं करने वाले शिक्षकों की सैलरी काटने की भी बात कही गई है। Bihar सरकार ने Rajbhasha Puraskar के लिए 24 साहित्यकार चयनित। Bihar सरकार की ओर से 2020 और 2021-22 के लिए हिंदी सेवा सम्मान से नवाजे गए 24 साहित्यकारों को आगामी 31 जुलाई को पटना में अधिवेशन भवन में सम्मानित करने की घोषणा की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन साहित्यकारों का चयन किया गया है उनमें विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शिखर सम्मान के तहत 3 लाख रुपए पुरस्कार के रूप में दिए जाएंगे। वहीं डॉक्टर अशोक कुमार को बी आर आम्बेडकर पुरस्कार के तहत 2.5 लाख रुपए, मृणाल पांडे को जननायक कर्पूरी ठाकुर सम्मान के तहत 2 लाख रुपए, सुशीला टाकभड़े को बीपी मंडल पुरस्कार के तहत 2 लाख रुपए, कवि सत्यनारायण को नागार्जुन पुरस्कार के तहत 2 लाख रुपए, रामश्रेष्ठ दीवान को रामधारी सिंह दिनकर पुरस्कार के तहत 2 लाख रुपए, प्रोफेसर जाबीर हुसैन को फणीश्वर नाथ रेणु पुरस्कार के तहत 2 लाख रुपए, डॉक्टर पूनम सिंह को महादेवी वर्मा के तहत 50,000 रुपए, डॉक्टर के बनर्जी को बाबू गंगाशरण सिंह पुरस्कार के तहत 50,000 रुपए समेत कई साहित्यकारों को विभिन्न पुरस्कारों के तहत सम्मानित किया जाएगा। बिना हेलमेट एक दिन में जितनी बार कैमरे की जद में आएंगे उतनी दफा कटेगा चालान। अगर आप Bihar की राजधानी पटना में रहते हैं और बिना हेलमेट के बाइक चलाते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि ट्रैफिक एडीजी सुधांशु कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब अगर पटना में कोई वाहन चालक बिना हेलमेट के जितने बार कैमरे के सामने आएंगे उतनी बार उनकी बाइक की फोटो कैप्चर होगी और उतनी बार वाहन चालक को जुर्माना भरना होगा। बता दें कि फाइन की रकम चालक को 3 महीने के अंदर जमा करनी होगी और जिस व्यक्ति के द्वारा फाइन जमा नहीं किए जाएंगे तो उनके बाइक का परमिट नहीं बनेगा, जिससे कि बाइक बेचने में दिक्कत आएगी और साथ ही एनओसी नहीं मिलेगी। ट्रैफिक एडीजी सुधांशु कुमार के अनुसार यह मोटर व्हीकल एक्ट में प्रावधान है। हालांकि पटना के डीटीओ श्री प्रकाश के द्वारा कहा गया कि यह गलत है, बिना हेलमेट के एक दिन में एक ही बार चालान काटा जाना चाहिए।
NIT, IIEST, IIIT के खाली सीटों पर छात्रों को मिलेगा एक और मौका। वैसे छात्र जो अब तक NIT, IIEST, IIIT में अपना नामांकन नहीं करवा पाए हैं तो उनके लिए खाली सीटों पर नामांकन के लिए एक और मौका मिलने वाला है। बता दें कि इस बार रजिस्ट्रेशन से वंचित छात्र भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वैसे छात्र जिन्होंने अब तक एक बार भी आवेदन पत्र नहीं भरा है उनके लिए सेंट्रल सीट एलोकेशन बोर्ड 2023 3 अगस्त से दो स्पेशल राउंड काउंसलिंग आयोजित करेगा। हालांकि इसके लिए छात्रों को 3 अगस्त से सीएसएबी की वेबसाइट पर जाकर स्पेशल काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन, चॉइस फिलिंग भरने के साथ फीस जमा करनी होगी। मालूम हो कि खाली सीटों की जानकारी 3 अगस्त को सार्वजनिक की जाएगी और फिर इसी दिन शाम को इन खाली सीटों के लिए स्पेशल राउंड की काउंसलिंग विंडो ओपन कर दी जाएगी, जिसके बाद 8 अगस्त को पहले स्पेशल राउंड काउंसलिंग की कट ऑफ जारी किया जाएगा। इसके बाद 12 अगस्त को दूसरी स्पेशल राउंड काउंसलिंग में पंजीकरण, चॉइस फिलिंग व फीस जमा किया जाएगा। Bihar के 5 जिलों के DM राष्ट्रपति से हुए सम्मानित। बीते दिन नई दिल्ली के विज्ञान भवन में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा Bihar के 5 जिलों के DM को लैंड रिकॉर्ड्स के डिजिटाइजेशन में बेहतर काम करने के लिए भूमि सम्मान से सम्मानित किया गया, जिनमें नालंदा, जहानाबाद, लखीसराय, भोजपुर और किशनगंज जिले के DM शामिल हैं। इन सब के अलावा अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा, निदेशक भू अभिलेख एवं परिमाप सह सचिव जयसिंह और IT प्रबंधक आनंद शंकर सम्मानित किए गए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पुरस्कार के लिए देश के अड़सठ जिलों का चयन किया गया था, जिसमें Bihar के भी 5 जिले शामिल थे। मालूम हो कि यह सम्मान समारोह ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। Shravani mela के लिए चली स्पेशल ट्रेनें। सावन का महीना चल रहा है, ऐसे में श्रद्धालुओं की अत्यधिक भीड़ को देखते हुए रेलवे प्रशासन के द्वारा यात्रियों को सौगात दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में Shravani mela को देखते हुए रेलवे के द्वारा कई स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया गया है। इसी कड़ी में अब रेलवे के द्वारा श्रद्धालुओं की भीड़ को देखते हुए अब शून्य तीन दो चार चार या शून्य तीन दो चार तीन दानापुर जसीडीह दानापुर Shravani mela स्पेशल अब सप्ताह में प्रतिदिन चलाने का निर्णय लिया गया है। मालूम हो कि Shravani mela के अवसर पर श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए दानापुर और जसीडीह के मध्य शून्य तीन दो चार चार और शून्य तीन दो चार तीन दानापुर जसीडीह दानापुर Shravani mela special train का पहले सप्ताह में तीन दिन परिचालन किया जा रहा था। Bihar में एनआईए एटीएस की कार्रवाई, पीएफआई का ट्रेनर गिरफ्तार। आज यानी कि बुधवार को Bihar के पूर्वी चंपारण जिले के चकिया थाना क्षेत्र के पास घाट में एटीएस और स्थानीय पुलिस के द्वारा छापेमारी करते हुए पीएफआई के सक्रिय सदस्य उस्मान सुल्तान खान उर्फ याकूब को मदरसा से गिरफ्तार कर लिया गया। बता दें कि याकूब चकिया के गांधी मैदान में ट्रेनिंग देता था, जिसका वीडियो भी वायरल हुआ था। फिलहाल उसकी निशानदेही पर एनआईए की टीम के द्वारा छापेमारी की जा रही है। मालूम हो कि अब तक पीएफआई से जुड़े आधा दर्जन से ज्यादा सदस्यों को गिरफ्तार किया जा चुका है। इस बारे में पुलिस अधीक्षक कांतेश कुमार मिश्र के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि गिरफ्तार याकूब से मिली जानकारी के अनुसार एनआईए की टीम अन्य स्थानों पर छापेमारी कर रही है। मालूम हो कि इस छापेमारी का नेतृत्व एटीएस के डीएसपी अखिलेश कुमार ने किया।
राजधानी पटना के बैंक मैनेजर को ईडी ने किया गिरफ्तार। आय से अधिक संपत्ति के मामले में और भूमि अधिग्रहण करने के मामले में ईडी के द्वारा Bihar की राजधानी पटना के कोटक महिंद्रा बैंक के मैनेजर को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि इस मामले को लेकर मिली जानकारी के अनुसार प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा भूमि अधिग्रहण के लिए कोटक महिंद्रा बैंक में रखी गई राशि की फर्जी निकासी और धोखाधड़ी के मामले में बैंक मैनेजर सुमित कुमार को गिरफ्तार किया गया और फिलहाल उससे पूछताछ करते हुए सुमित कुमार पर आईपीसी 1860 की विभिन्न धाराओं के मुताबिक पटना पुलिस द्वारा एफआईआर दर्ज कर जांच की जा रही है। मालूम हो कि ऐसा बताया जा रहा है कि राजधानी पटना के बोरिंग रोड इलाके के कोटक महिंद्रा बैंक के शाखा में भूमि अधिग्रहण के लिए इकतीस दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए रखे गए थे, जिसका बैंक मैनेजर फर्जी निकासी और धोखाधड़ी किया गया। बेगूसराय में इस दिन लगेगा रोजगार कैंप। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 22 जुलाई को श्रम संसाधन विभाग और जिला नियोजनालय के निर्देशन में बेगूसराय में रोजगार कैंप का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें वेंडर स्टील फिक्सिंग और कारपेंट्री के लिए 60 सीटों पर पांचवीं पास से लेकर आईटीआई पास बेरोजगारों को रोजगार का अवसर प्राप्त करने का मौका मिलेगा। हालांकि इस रोजगार मेले में भाग लेने वाले उम्मीदवारों की उम्र 18 साल से लेकर 35 साल तक की होनी चाहिए। वहीं जिन उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा उन्हें अठारह हजार वेतन और अन्य सुविधाओं का लाभ मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बाईस जुलाई को लगने वाला यह रोजगार मेला बारह जुलाई को लगने वाला था, लेकिन किसी कारण बारह जुलाई को अचानक रोजगार मेला को कैंसिल कर दिया गया था, जिसके बाद अब यह रोजगार मेला बाईस जुलाई को होने वाला है। शराब बरामदगी का लक्ष्य पूरा करने में ये जिला सबसे फिसड्डी। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में पुलिस मुख्यालय के द्वारा राज्य के सभी जिलों को शराब बरामदगी का लक्ष्य दिया गया था, जिसके तहत इस लक्ष्य को पूरा करने में सबसे फिसड्डी जिला पूर्णिया है। बता दें कि मुख्यालय के द्वारा इस साल जनवरी से जून तक किए गए शराब बरामद में जो जिला अपने लक्ष्य को हासिल नहीं किया है वह पूर्णिया जिला है। मालूम हो कि पूर्णिया टारगेट का ग्यारह प्रतिशत शराब ही बरामद कर सका। ऐसे में मद्य निषेध के डीआईजी के द्वारा उन जिलों को आने वाले समय में कार्रवाई में सुधार करने की हिदायत दी गई है, जो शराब की बरामदगी की सूची में सबसे नीचे से दस स्थानों पर आते हैं, जिनमें पूर्णिया, किशनगंज, वैशाली, खगड़िया, औरंगाबाद, अररिया, नवगछिया, बघा, बांका और नालंदा शामिल है। इंडिया से सीएम नीतीश की नाराजगी पर Lalan singh का बयान। बीते दिन बेंगलुरु में विपक्षी दलों की दूसरी बैठक आयोजित की गई थी, जिसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान Bihar के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो नजर नहीं आए थे। ऐसे में सियासी गलियारों में यह चर्चा चलने लगी थी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नाराज हो गए हैं, जिस वजह से वह प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं दिखे। लेकिन अब इस पर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan singh के द्वारा एक बड़ा बयान देते हुए यह स्पष्ट कर दिया गया है कि नीतीश कुमार किसी से नाराज नहीं है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार नाराज क्यों होंगे, ये सब मीडिया की उपज है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार खुद इस मुहिम को शुरू करने वाले हैं, तो फिर नाराजगी की कौन सी बात आती है। उल्टा हम लोगों से बीजेपी डरे हुए हैं, इसलिए इस तरह का अफवाह फैलाने का काम कर रहे हैं। मैंने पीएम मोदी का एक पुराना वीडियो देखा जिसमें वे कह रहे हैं कि वोट फॉर इंडिया, इसलिए अब वो इंडिया के लिए वोट मांगे और मैदान छोड़कर चले जाए। नीतीश कुमार को संयोजक बनाने पर कहा कि इसकी चर्चा मुंबई में होने वाली बैठक में की जाएगी।
पप्पू यादव का महागठबंधन को अल्टीमेटम। जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव के द्वारा बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के महागठबंधन में शामिल न होने को लेकर अपनी नाराजगी जताते हुए महागठबंधन को अल्टीमेटम दे दिया गया। उन्होंने कहा कि मैंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और महागठबंधन के नेताओं से आग्रह किया था कि वह मुझे महागठबंधन में शामिल कर ले, लेकिन उन्होंने इस विषय पर अब तक कोई निर्णय नहीं लिया है। ऐसे में अगर अगस्त तक वह हमारी पार्टी को अगर महागठबंधन में शामिल नहीं करते हैं तो हम अकेले पांच सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा उन्होंने यह भी बताया कि वह महागठबंधन में शामिल होने के लिए लालू यादव से भी मिले थे, तो उन्होंने कहा था कि इस विषय पर तेजस्वी यादव निर्णय लेंगे, लेकिन अब तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। पीएम मोदी ने अपने हनुमान चिराग पासवान को लगाया गले। बीते दिन दिल्ली में एनडीए की बैठक आयोजित की गई, जिसमें एनडीए के सभी घटक दलों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। वहीं इस दौरान नरेंद्र मोदी ने अपने हनुमान कहे जाने वाले एलजेपी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान को गले लगाया, तो वहीं चिराग पासवान ने नरेंद्र मोदी के पांव छुए। ऐसे में अब पीएम मोदी ने चिराग पासवान को गले लगाकर महागठबंधन को यह साफ संदेश दे दिया है कि Bihar के लिए चिराग क्यों मायने रखते हैं और चिराग मोदी के लिए कितना महत्वपूर्ण है। चिराग पासवान के इन दिनों हर तरफ काफी चर्चा हो रही है। सोमवार को उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। इसके बाद मंगलवार को उन्होंने एनडीए में शामिल होने का ऐलान कर दिया था। AIMIM के सुप्रीमो के तीसरे मोर्चे की जल्द हो सकती है पहल। एक तरफ जहां बीते दिन इंडिया और एनडीए की बैठक पूरी हो गई, तो वहीं अब दूसरी ओर तीसरे मोर्चे के गठन के पहल की शुरुआत हो गई है। बता दें कि तीसरा मोर्चा AIMIM सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी के द्वारा बनाया जाएगा। मालूम हो कि इसका संकेत पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान के द्वारा दिया गया है। उन्होंने बताया कि इसके लिए उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात तीसरे मोर्चे को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर चल रही है। शीघ्र ही इसकी घोषणा होगी। कई दलों ने इसमें रुचि दिखाई है। उन्होंने कहा कि समान विचारधारा वाले दलों से बातचीत चल रही है, जल्द ही परिणाम सामने आएंगे। धर्मनिरपेक्ष ताकत के नाम भाजपा को हराने की क्षमता महागठबंधन में नहीं है। यह काम राजद, जदयू, कांग्रेस और वामदल नहीं कर सकते। आर अश्विन ने जीता अनिल कुंबले का दिल, पूर्व भारतीय दिग्गज ने की तारीफ। डोमिनिका में खेले गए पहले टेस्ट मैच में भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज को एक पारी और 141 रन से हराया। वहीं इस टेस्ट मैच में टीम इंडिया के ऑफ स्पिनर आर अश्विन के द्वारा कुल 12 विकेट चटकाते हुए अपने शानदार प्रदर्शन से भारतीय टीम के पूर्व टेस्ट कप्तान अनिल कुंबले का दिल जीत लिया और साथ ही अनिल कुंबले और हरभजन सिंह के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 700 विकेट लेने वाले तीसरे भारतीय खिलाड़ी बन गए। इनके नाम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कुल 709 विकेट है। बता दें कि उनके प्रदर्शन को लेकर अनिल कुंबले के द्वारा जियो सिनेमा पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया कि अश्विन ने क्रीज का बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया, खासकर जिस तरह से उन्होंने सलामी बल्लेबाज तेज नारायण चंद्रपॉल को आउट किया। अश्विन ने बाएं हाथ के बल्लेबाज के पास आते हुए क्रीज से बाहर वाइड गेंदबाजी की। एक बार बाएं हाथ के बल्लेबाज ने सोचा कि गेंद अंदर आएगी, उसी समय अश्विन ने शानदार गेंद डाली जो अंदर चली गई और उन्हें छोड़कर ऑफ स्टंप ले गई।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, कमलेश शर्मा, उमेश ऋषिदेव, मृत्युंजय कुमार, मनोज कुमार, राजकिशोर महतो, सिफोन कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, कन्हैया कुमार, नौशद अंसारी, अनवर करीम खान, अमन कुमार, मुटुर रंगीला, ऋषि ठाकुर, कामेश्वर पीडी सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षकों के लिए बनाए गए नए नियम का छात्रों की पढ़ाई पर क्या असर पड़ेगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।